हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। दोस्तों आज हम एक ऐसी रेसिपी बनाने जा रहे हैं जिसके बारे में शायद ही आपने पहले कभी सुना होगा। और दोस्तों अगर आपने इसको एक बार बना लिया तो आप यकीन मानिए आप इसको बार बार अपने घर पर बनाओगे, जो कि खाने में बहुत टेस्टी होती है, बहुत चटपटी रेसिपी है। और जब भी आपका कुछ चटपटा सा खाने का मन करेगा तो आप इसको ज़रूर बनाएंगे। तो दोस्तों आज हम बनाएंगे गोभी से एक बहुत ही चटपटा और टेस्टी सा स्टार्टर, जिसको कि हम बोलते हैं Chilli Cauliflower या चिली गोभी। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा देर न करते हुए शुरू करते हैं Chilli Cauliflower बनाना। तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए और चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम लेंगे गोभी। यहाँ पर हमने एक पीस गोभी का लिया है और गोभी हमने बिल्कुल अच्छी तरह से साफ़ कर ली है, बिल्कुल साफ़ सुथरी गोभी, जो कि कहीं से कोई दाग हो गया गली हुई ना हो। उसके बाद हमने इसको सबसे पहले इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में काटना है। आप यहाँ पे देख सकते हो हमने इनको एक साइज़ के टुकड़ों में काट दिया है। एक साइज़ के टुकड़े काटने से इनको पकाने में आसानी होगी। उसके बाद दोस्तों पहले हम इसको हल्का सा बॉयल करेंगे, जिसको हम बोलते हैं ब्लांच करना। इसको हम उबलते हुए पानी में डालेंगे। हमने यहाँ पे पानी लिया, पानी में हमने एक चम्मच नमक डाल दिया है और उसके बाद हम जैसे पानी में उबाल आएगा इसमें हम गोभी डाल देंगे। और गोभी को हमने इसमें दोस्तों साठ से सत्तर परसेंट तक पकाना है, उससे ज़्यादा हमने इसको नहीं पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो गोभी को हमने दो तीन मिनट तक पका दिया है और हमारी जो गोभी है वो आधी से ज़्यादा पक चुकी है। इसके बाद हम इसको छान देंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हो गोभी में उबाला गया है और अब हम इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे, नहीं तो हमारी जो गोभी है टूट जाती है। तो यहाँ पर हमने गोभी को छान लिया है, पानी से निकाल दिया बाहर और अब हम इसको थोड़ी देर तक हल्का सा ठंडा होने देंगे, जितना ठंडा होना कि जिसको हम हाथ से हैंडल कर सकें। उसका दोस्तों हम इसमें हल्का सा नमक डालेंगे और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे ब्लैक पेपर पाउडर, जिसको हम काली मिर्च पाउडर बोलते हैं। और उसके बाद आधा चम्मच हमने इसमें वेजिटेबल सीजनिंग पाउडर है, जिसको हम वेजिटेबल ब्रोथ पाउडर बोलते हैं। उसके बाद हम एक से दो चम्मच इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लावर। आप यहाँ पर देख सकते हो हमने कॉर्नफ्लावर ऐड कर दिया है। और उसके बाद हम एक चम्मच चिली पेस्ट। अगर आप स्पाइसी खाना पसंद नहीं करते हैं तो बिना चिली पेस्ट के भी इसको बना सकते हैं। और इन सब चीज़ों को दोस्तों हमने अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। यहाँ पर पानी डालने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि हमारी जो गोभी अभी हमने बॉईल की थी तो ये पहले इसमें थोड़ा सा पानी हल्की सी गीली है। अगर आपको लगता है कि गोभी बिल्कुल सूखी है तो आप उसमें हल्का सा पानी ऐड कर सकते हो। और अच्छी तरह मिलाने के बाद दोस्तों अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पे एक बर्तन में तेल ले लिया है और तेल जैसे ही गर्म होगा उसमें हमने गोभी को इस तरह से डाल देना है और थोड़ी देर तक उसको ऐसे ही छोड़ने के बाद दोस्तों हल्का सा इसको हम स्लाइसर की मदद से या स्ट्रेनर की मदद से बीच बीच में चलाते रहेंगे, जिससे कि गोभी आपस में चिपकेगी नहीं और बर्तन के तली में भी नहीं चिपकेगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हो दो से तीन मिनट तक हमने इसको फ्राई करना है और दो से तीन मिनट के बाद आप देख सकते हो गोभी में एक बहुत अच्छा सा कलर आ गया है। गोभी हमने पहले भी बॉईल कर रखी है तो इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी पकी हुई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों हमारी गोभी में एक अच्छा सा कलर आ गया है, गोभी अच्छी तरह क्रिस्पी हो चुकी है। तो उसके बाद हम इसको इस तरह से निकाल देंगे। इस पर एक बहुत ही शानदार कलर आ गया दोस्तों, हमें इससे ज़्यादा कलर नहीं लाना है। तो हमारी गोभी फ्राई होकर तैयार हो चुकी है। और उसका दोस्तों अब हम इसके लिए एक वोक या एक पैन लेंगे और उसमें हल्का सा तेल डालेंगे। जैसे ही तेल गर्म होगा उसमें हम डालेंगे चॉप गार्लिक। एक चम्मच हमने यहाँ पे चॉप गार्लिक डाल दिया है और गार्लिक को भूनने के बाद उसमें हम डाल देंगे एक चम्मच चॉप जिंजर।
हमें यहाँ पे देख सकते हो आप जिंजर डाल दिया है और जिंजर को हल्का सा पकाएंगे। उसके बाद दोस्तों इसको हमने जिंजर को ज़्यादा नहीं पकाना, नहीं तो जिंजर कड़वा हो जाता है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे मोटे मोटे जो हमने काट के रखे थे प्याज, और साथ में हम डालेंगे शिमला मिर्च। तीनों कलर की शिमला मिर्च हमने यहाँ पर ऐड कर दी है और इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से हम सौते कर लेंगे गार्लिक के साथ, इससे कि इनका जो टेस्ट है और भी बढ़ जाता है। और इस तरह से सौते करने के बाद दोस्तों अब हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। तो दोस्तों उसके बाद हम सबसे पहले इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च ऐड करेंगे। हरी मिर्च हमने बड़े बड़े टुकड़ों में काटी है और उसके बाद हमने एक से दो चम्मच इसमें विनेगर डालना है। विनेगर से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है और हल्की सी खटास भी आती है। उसके बाद एक चम्मच हमने इसमें सोया सॉस डाल दिया है और एक चम्मच हमने चिली पेस्ट। चिली पेस्ट आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो आप देख सकते हो दोस्तों हमने यहाँ पे चिली पेस्ट भी डाल दिया है और उसके बाद हम इसमें हल्का सा पानी डालेंगे और हमने इसको ड्राई, जो हम Cauliflower बना रहे हैं chilli cauliflower, वो हम ड्राई बनाएंगे तो ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। हल्का सा पानी डालेंगे जिससे कि गोभी कोट हो जाए और उसके बाद उसमें थोड़ी सी सीजनिंग डालेंगे। यहाँ पे हमने सॉल्ट डाल दिया है, साल्ट ही थोड़ा सा पेपर और पेपर पाउडर के बाद हमने थोड़ा सा इसमें वेजिटेबल सीजनिंग पाउडर डाल दिया है और पानी में हम एक उबाल आने देंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमारी सॉस में हल्का सा उबाल आ गया है और हमने यहाँ पर ज़्यादा सॉस बनानी नहीं है, हल्की सी सॉस हमको चाहिए क्योंकि हम इसको Chilli Cauliflower ड्राई वाला बना रहे हैं। उसके बाद दोस्तों एक बाउल में हम थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर लेंगे और उसमें हल्का सा पानी डालेंगे और कॉर्नफ्लावर का एक घोल तैयार करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमने कॉर्नफ्लावर का घोल तैयार कर लिया है और घोल को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर देना है जिससे कि इसमें कहीं पर भी कोई लम्स ना रहे। तो आप देख सकते हो हमारा घोल तैयार हो चुका है। उसके बाद घोल में से हम दो से तीन चम्मच पानी सॉस में डाल देंगे। सॉस में डालने से दोस्तों कॉर्नफ्लावर के कारण हमारी जो सॉस है वो अच्छी तरह से गाढ़ी हो जाती है और जब हम इसमें गोभी ऐड करेंगे तो गोभी अच्छी तरह से सॉस के साथ कोट हो जाती है और एक बहुत ही अच्छी सी कोटिंग्स उस पर आ जाती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमारी जो सॉस है वो अच्छी तरह से बॉयल आ चुकी है और कॉर्नफ्लावर के कारण अच्छी तरह से थिक हो चुकी है। तो एक बॉयल आने के बाद दोस्तों अब हम इसमें Cauliflower ऐड कर देंगे जो कि हमने फ्राई करके रखे थे। आप देख सकते हो दोस्तों Cauliflower ऐड करने के बाद हम Cauliflower को सॉस में अच्छी तरह से टॉस कर देंगे और अब हम इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है हमें, क्योंकि सॉस हमारी पहले ही पक चुकी है और Cauliflower भी हमने बॉईल किया हुआ, उसके बाद हमने फ्राई कर रखा है। तो ये देखिए दोस्तों हमारा Chilli Cauliflower बनके तैयार हो चुका है। इसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इसमें हमने एक चम्मच टमाटो केचप डाल दिया है। केचप से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है, हल्की सी मिठास आती है जो कि इसके जो टेस्ट को और भी बढ़ाती है और जो इसमें हल्की सी खटास होती है विनेगर से उसको बैलेंस करती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों हमारा Chilli Cauliflower बनके तैयार हो चुका है। इसके बाद लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा हरा प्याज डालेंगे और थोड़ा सा चॉप किया हुआ हरा धनिया। हरा प्याज से इसमें एक बहुत अच्छा टेस्ट आता है। दोस्तों अगर आप Chilli Cauliflower को ग्रेवी वाला बनाना चाहते हो तो इसमें थोड़ा सा पानी की मात्रा बढ़ा सकते हो और इसमें सॉस बना सकते हो। उसके बाद आप इसको नूडल या फ्राइड राइस के साथ खा सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों हमारा Chilli Cauliflower ड्राई वाला बन के तैयार हो चुका है जो कि एक स्टार्टर है। और मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपने Cauliflower से इतनी अच्छी रेसिपी आज तक नहीं बनाई होगी। तो दोस्तों हमारा Chilli Cauliflower बन के तैयार हो चुका है। तो कैसी लगी दोस्तों आपको रेसिपी? अगर रेसिपी आपको पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि आपके कमेंट से ही मुझे पता चलेगा कि आपको रेसिपी अच्छी लगी कि नहीं।
तो आप कमेंट ज़रूर करना दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों आप इसको अपने घर पर बनाइए और एंजॉय कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।